Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं छत्तीसगढ़ वार्षिक आकलन परियोजना प्रोजेक्ट कार्य सत्र 2022-23 कक्षा आठवीं विषय सामाजिक विज्ञान सोशल साइंस के बारे में बताने वाला हूं। तो स्टूडेंट, वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। प्रोजेक्ट कितना समय में पूरा करना है तो एक सप्ताह का समय में छात्रों को अपना प्रोजेक्ट जमा करना है। पूर्णांक रहेगा 20 अंकों का। तो यहाँ सबसे पहले निर्देश दिया गया है, जिसको ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे बच्चों। प्रोजेक्ट कार्य के लिए बच्चों को एक सप्ताह का समय दिया जाएगा। बच्चों को प्रोजेक्ट कार्य स्वयं बनाने व प्रोजेक्ट संबंधी खोज करने के लिए प्रेरित करें। प्रोजेक्ट कार्य के लिए शिक्षक बच्चों को आवश्यक दिशा निर्देश दे। बच्चों को प्रोजेक्ट कार्य बनाने के बाद कक्षा में प्रस्तुतिकरण करने के लिए कहे। प्रोजेक्ट कार्य व्यक्तिगत या सामूहिक दे सकते हैं। प्रोजेक्ट कार्य सरल और व्यवहारिक हो। तो दो प्रोजेक्ट यहाँ पर दिया गया, दोनों का उत्तर हम लोग इस वीडियो पर देखेंगे। तो पहला प्रश्न है आपका, जल क्या है? कुआं, नलकूप और जलाशय भूजल प्राप्ति के मुख्य स्रोत कैसे हैं? भूजल स्तर को बढ़ाने के उपाय लिखिए। जो उपयोगी जल एक प्रतिशत हमारे उपयोग के लिए उपलब्ध है, उसका हम सिर्फ zero point zero zero six percent ही करते हैं। पीने के लिए सुरक्षित पानी को पीने योग्य पानी कहते हैं। पृथ्वी का लगभग तीन चौथाई भाग यानी कि इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका हुआ है। इस भाग को जलमंडल कहते हैं। जल एक रासायनिक पदार्थ है जिसका रासायनिक सूत्र H2O होता है। जल के एक अणु में दो हाइड्रोजन के परमाणु सहसंयोजक बंध के द्वारा एक ऑक्सीजन के परमाणु से जुड़े रहते हैं। भूजल एक ऐसा जल है जो सामान्यतः भूमिगत रूप में पाया जाता है तथा इसे कुओं, ट्यूबवेल अथवा हैंडपंपों द्वारा खुदाई करके प्राप्त किया जाता है। सतही पानी खुले रूप में पाया जाता है एवं आसानी से दूषित हो सकता है। भूजल पृथ्वी के अंदर छिपा पाया है, इसे आसानी से दूषित नहीं किया जा सकता है। तो इस तरह से आपको उत्तर कर लेना है। उसके बाद आपको अंतिम चरण में इसमें बताना है भूजल के स्तर को बढ़ाने के उपाय। भूजल को कैसे बढ़ाया जा सकता है, तो रेन वाटर हार्वेस्टिंग का प्रयोग करके छतों में रेन वाटर हार्वेस्टिंग को लगाकर पानी को एकत्र करके भूजल स्तर को बढ़ाया जा सकता है। पर्यावरण प्रदूषण कम से कम, प्लास्टिक का उपयोग कम से कम करें, पेड़ पौधों की कटाई कम से कम हो, तो पर्यावरण को संतुलित बना के रखेंगे तभी भूजल स्तर को बढ़ाया जा सकता है।
कृषि क्षेत्र में सुरंग या तालाब बनाकर भूजल स्तर को और बढ़ाया जा सकता है। कुओं, नलकूपों का सीमित प्रयोग करना चाहिए। तो ये आपके कुछ उपाय है भूजल स्तर को बढ़ाने के। और भी उपाय हो सकते हैं जिसको छात्र अपने आधार पर लिख सकते हैं। उसके बाद है विश्व के महाद्वीप और महासागर के नाम बताने हैं, उनके नाम ही लिखना है। सात महाद्वीप है। एशिया महाद्वीप सबसे बड़ा महाद्वीप है, यूरोप महाद्वीप, अफ्रीका महाद्वीप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका। ये कुछ महाद्वीप सेवन आपके कॉन्टिनेंट है आपके एशिया, यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका और आपके South America, Australia and Antarctica. फिर महासागर, पांच महासागर के नाम है वर्ल्ड वाइड आपके प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, आर्कटिक महासागर, अंटार्कटिक महासागर। तो ये महासागरों के नाम हैं जिनको आपको इसमें पूछा गया था, महासागर और महाद्वीप के नाम लिखे। इस तरह से आपको दो प्रोजेक्ट को पूरा कर लेना है। ऐसे ही लिखोगे तो आपको 20 में से 20 अंक प्राप्त होंगे। तो आपको जल्दी से लिख लेना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सभी बच्चे 20 में से 20 अंक प्राप्त करें। धन्यवाद।